इस कहानी के आगाज़ में हम कहानी के मेन कैरेक्टर लैंग जन को देखते हैं। वो अपनी गाड़ी से गुड्स को डिलीवर किया करता था। अब वो न्यूज़ सुनता है कि अचानक से लोग गायब हो रहे हैं कि इतने में उसके अंकल की कॉल आती है। जैसे ही कॉल कट होती है तो हम देखते हैं कि जॉन को एक गाड़ी नज़र आती है जो कि उल्टी हुई होती है। वो जाकर उस मरीज़ को देखने लगता है तो उसके जिस्म से कोई अजीब सी क्रिएचर निकल कर इसके जिस्म में चली जाती है। उस क्रिएचर के अंदर जाते ही लैंगजन एक वेयरवुल्फ में बदलने लग जाता है। पुलिस ऑफिसर्स लैंग को पकड़ने के लिए आए थे, मगर वो जैसे वुल्फ में बदलता है तो वो सबका मुकाबला करता है। इतने में फीमेल पुलिस ऑफिसर उसको ग्रीन गन से शूट करने लगती है तो वो जल्दी से वहाँ से भाग जाता है। अब हम एक ऑफिसर को देखते हैं जो कि बिल्कुल भी खुश नहीं था। वो चाहता था कि इस क्रिएचर के साथ इंसान बिल्कुल सेट हो जाए, मगर ऐसा नहीं हुआ था। अब हम देखते हैं कि लैंग अपने घर पर जाता है। वो जानवरों की तरह खाता है और इतना ज़्यादा खाता है कि उसको वोमिटिंग होने लग जाती है। लैंग जब मिरर में अपनी शक्ल देखता है तो वो डर जाता है और वो अपने बाथ टब में भी बेहोश हो जाता है। जब लैंग को होश आता है तो वो ख़ुद में अजीब सी तब्दीलियाँ पाता है। उसकी सुनने की ये सब बहुत बढ़ चुकी थी। वो ख़बरें सुनता है कि 12 साल पहले वेयरवुल्फ के जो निशानात देखे गए थे वो एक रात फिर से देखे गए हैं। जॉन ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा डर जाता है। अब हम देखते हैं कि अगली सुबह जब जॉन अपने काम पर जाता है तो उसका बॉस उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है क्योंकि वो गुड्स गाड़ी में ही छोड़कर भाग गया था। लैंग का बॉस उसको बातें सुनाकर गुस्से से जब वहाँ से जाता है तो टीन बैग उसकी तरफ फेंकता है। जब वो वापसी फेंकता है तो वो सीधा जाकर दीवार में लगता है और वहीं पर छेद कर देता है। ये देखकर उसका बॉस बहुत डर जाता है। अब हम देखते हैं कि लैंग चुपचाप वहाँ से जा रहा होता है तो कोई शख्स लैंग का पीछा कर रहा है। आगे जाके हम देखते हैं कि लैंग जब जा रहा होता है तो एक बच्ची गाड़ी के नीचे आने वाली होती है, वो उसकी जान भी बचाता है और उसको फिर अपना बचपन याद आ जाता है। लैंग जब उस बच्ची को देखता है तो उसको याद आता है कि उसकी भी बचपन में एक फ्रेंड हुआ करती थी और उसका तो आज बॉक्सिंग मैच है, तो वो जल्दी से अपनी फ्रेंड का मैच देखने के लिए जाता है। वो देखता है कि उसकी फ्रेंड मैच तो जीत जाती है मगर एंड में वो उसको गलती से गिरा देती है, लेकिन जॉन वो उसको बचा लेता है। और फिर वहाँ पर एक लड़का आता है और वो जॉन के साथ फाइट करने का कहता है, तो जॉन उसकी बात मान जाता है और उनके दरमियान लड़ाई का आगाज़ होता है। तो जॉन एक ही मौके में वहाँ पर बेहोश हो जाता है। अब हम उस ऑफिसर को देखते हैं जिसने जॉन पर नज़र रखी हुई थी और हमें पता चलता है कि वो शख्स कोई और नहीं बल्कि वो लैंग जॉन के फादर ही हैं।
जॉन के फादर और मदर दोनों की डेथ हो चुकी थी। अब उस कंपनी के पास एक्सपेरिमेंट के लिए सिर्फ जॉन ही बचा था, क्योंकि उसकी बॉडी के अंदर वो जो क्रिएचर गया था वो अब उस बॉडी उसकी बॉडी में बिल्कुल एडजस्ट हो चुका था। कंपनी का ऑनर जल्द अज जल्द जॉन को पकड़ने का कहता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि जॉन को जब होश आता है तो वो देखता है कि वो अपनी फ्रेंड के घर पर है। उसकी फ्रेंड उसे कहती है कि तुमने वो चैलेंज एक्सेप्ट क्यों किया था। अब जॉन देखता है कि उसकी फ्रेंड के फेस पर जो बैंडेज लगा है वो उसी कंपनी का है जिसमें उसके फादर काम किया करते थे, और वो औरत भी वहीं पर काम करती थी जिसने उस रात जॉन को मारने की कोशिश की थी। जॉन की फ्रेंड उसे बताती है कि उसका भाई अचानक से गायब हो गया था। फिर जॉन उसे कहता है कि ये सब कुछ अचानक नहीं बल्कि ये उसी कंपनी के ही काम है। वो ये बातें कर ही रहे होते हैं कि इतनी ही देर में वहाँ पर कंपनी के लोग आ जाते हैं। जॉन अपनी जान बचाने के लिए उन्हीं की गाड़ी के नीचे छुप जाता है और अपने मोबाइल को उनकी गाड़ी के अंदर लगा देता है ताकि वो उनकी गाड़ी को ट्रैप कर सके। उसकी फ्रेंड जब पूछती है कि वो लोग यहाँ क्यों आए थे तो जॉन उन्हें बताता है कि मेरे अंदर एक क्रिएचर है जिसके ऊपर वो लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। इस सब के बारे में मज़ीद जानने के लिए जॉन अपने अंकल जंग के पास जाता है। इसके बाद जॉन अपने अंकल जोंग से मिलने जाता है तो वो देखता है वहाँ पर आग लगी हुई है। वो जल्दी से अपने अंकल को वहाँ से बचाता है, मगर जॉन के अंकल बताते हैं कि वो तो इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते। अब जब जॉन वापस जा रहा होता है फिर से उसका कोई पीछा करता है। अब की बार वो उसको पकड़ लेता है और अपनी फ्रेंड के घर ले जाता है। फिर वो उन्हें बताता है कि वो तो उसका पीछा सिर्फ और सिर्फ उस कंपनी के बारे में जानने के लिए कर रहा है। वो बताता है कि वो एक हैकर भी है और उसने बहुत सारे लोगों के अकाउंट्स हैक कर रखे हैं। उसके बारे में सभी हकीकत जानने के बाद लैंग उसको अपनी ही टीम में रखने का फैसला कर लेता है। वो लड़का जॉन को बताता है कि ये कंपनी दरअसल ऑयल का बिजनेस करती है, मगर वो बताता है कि इसकी एक डार्क साइड भी है और वो बताता है कि ये लोग दूसरी कंट्री से इलीगल वेपन भी मंगवाते हैं। फिर जॉन को पता चलता है कि उसके फादर और अंकल जोंग भी इसी कंपनी में काम किया करते थे। वो बताता है कि ये लोग सबसे पहले एक इंसान को हायर करते हैं, फिर उसको मरने से पहले उसको एक गेम खेलने का कहते हैं। तो जॉन की फ्रेंड कहती है कि बिल्कुल ऐसा ही हुआ था, मेरे भाई के साथ भी इन्होंने ऐसा ही किया था। अब जॉन और उसकी फ्रेंड बाहर घूमने के लिए गए हुए होते हैं कि अचानक से उन्हें उस लड़के की कॉल आती है। इससे पहले कि वो उन्हें कुछ बताता, वहाँ पर मिलिट्री के लोग और और कमांडो आ जाते हैं।
अब जॉन अपनी फ्रेंड की जान बचाने के लिए उनके साथ जाने पर तैयार हो जाता है, मगर जोंग की फ्रेंड उनका पीछा करती है। वो एक अच्छी बॉक्सर थी, इसलिए वो उनका मुकाबला करती है और अपने फ्रेंड को उनसे छुड़वा लेती है। वहाँ से भागने के बाद वो दोनों अंकल जोंग के पास जाते हैं, जो कि उनको सारी हकीकत बता देते हैं। अंकल जोंग बताते हैं कि वो और उसके फादर दोनों इस कंपनी में जॉब किया करते थे। वो एक ऐसी मेडिसिन बनाना चाहते थे जिससे वो किसी भी बीमारी को ठीक कर सके, मगर इसके बनाते हुए जब अचानक से उसके फादर की डेथ हो गई तो सारे कंपनी वालों ने उस प्रोजेक्ट को वहीं पर छोड़ दिया। लोंग जब अपने फादर की डेथ के बारे में पूछता है तो अंकल जोंग बताते हैं कि उसकी मदर की अचानक डिजीज़ की वजह से जब डेथ हुई तो उसके फादर बहुत डिसहार्ट हो गए थे और उन्होंने उस कंपनी के साथ काम करने से इनकार कर दिया था, जिसकी वजह से उस कंपनी ने उनको एक रूम में लॉक कर दिया और उस और उस रूम में आग लगा दी थी, जिसकी वजह से लोंग के फादर की डेथ हो गई थी। जोंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, मगर अंकल जोंग उसे ऐसा करने से मना करते हैं। वो ये बातें कर ही रहे होते हैं कि इतनी देर में कमांडो और उसकी आर्मी वहाँ पर आ जाती है और वो जॉन के सामने ही अंकल जोंग को मार डालते हैं। ये देखकर जॉन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो वेयरवुल्फ में बदल जाता है। इसके साथ ही वो सबका मुकाबला करता है कि अचानक से एक ग्रीन बुलेट आकर उसकी बॉडी पर लग जाती है। उसके लगने की वजह से वो फिर से इंसान बन जाता है, लेकिन उसकी फ्रेंड उसको जल्दी से नीचे गिरा देती है ताकि वो लोग उसको ना पकड़ सकें। इसी जगह पर वो लड़का भी आ जाता है। वो जॉन को सब गुस्सा करने से मना करता है और वो उसे समझाता है कि हम अभी पूरी तरह तैयार नहीं हैं इस कंपनी का मुकाबला करने के लिए और जब तक वो लोग तुम्हें नहीं पकड़ लेते वो तुम्हारी फ्रेंड को कुछ नहीं करेंगे। उसकी बातें सुनकर जोंग का गुस्सा थोड़ा कम हो जाता है तो वो समंदर के किनारे जाता है और अपनी पुरानी यादों को ताज़ा करने लग जाता है। जॉन जब अपने लॉकेट में अपनी और फादर की पिक्चर देख रहा होता है उसको कुछ हिंट्स मिलते हैं। वो जल्दी से उस लड़के के पास जाता है और उसको दिखाता है। वो लड़का कहता है कि मैं एक जगह को जानता हूँ, इससे उस जगह के हिंट्स मिल रहे हैं। वो जल्दी से वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ पर उनको वेयरवुल्फ के कुछ निशानात नज़र आते हैं और वहीं पर एक बैग नज़र आता है जिसका लॉक जॉन के लॉकेट के साथ खुल जाता है। वहाँ पर जॉन को एक टेप रिकॉर्डर मिलती है जिसमें उसे पता चलता है कि उसके फादर उसे बता रहे थे कि वो एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे ताकि उसकी मदर को ठीक कर सकें, मगर उससे पहले ही उसकी मदर की डेथ हो गई थी। इस वजह से उन्होंने उस एक्सपेरिमेंट को वहीं पर ख़त्म कर दिया, मगर वो कंपनी उस केमिकल को यूज़ कर रही है और जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों की डेथ हो चुकी है। इतना सब कुछ हो जाने के बाद उसके फादर ने उस कंपनी को छोड़ने का फ़ैसला कर लिया था और इसके बाद हम देखते हैं कि कमांडो जोंग के लैब में मौजूद होता है। वो सभी सबूत वहाँ से मिटा रहा होता है कि उसको एक मशीनरी दिखाई देती है। वो जब गौर से उस मशीनरी को देख ही रहा होता है कि अचानक से कोई उसको मार देता है।
अब हम देखते हैं कि जॉन और उसका फ्रेंड उस लैब के पास पहुंच जाते हैं। वहां पर वो काफ़ी लोगों को मारते हैं और इसके बाद हमें जॉन की फ्रेंड दिखाई जाती है जो कि अपने साथ वाले रूम में अपने भाई को देखती है। वो बहुत ज़्यादा रोती है और उसे कहती है कि जॉन जल्द ही हमें सबको छुड़वा लेगा। अब हम देखते हैं कि जॉन जब लैब के अंदर जाता है तो बहुत सारे लोग वहाँ पर आ जाते हैं, मगर उसके अंदर जो वेयरवुल्फ की ताकत है वो उससे उन सबको मार देता है। इन दोनों ने इस कंपनी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करने थे, इसलिए वो अलहदा-अलहदा भागने लग जाते हैं। जॉन जल्दी से अपनी फ्रेंड के पास जाता है और वो उसका दरवाज़ा खोलने ही वाला होता है कि इतनी देर में वहाँ पर अंकल सोंग आ जाते हैं और वो आकर बताते हैं कि उन्होंने वो मेडिसिन बना ली है जो कि उसके फादर बनाना चाहते थे। मगर इतने में वीडियो प्ले हो जाती है जिसमें दिखाया जाता है कि अंकल जोंग और उसके फादर के दरमियान झगड़ा हो रहा है। अंकल जोंग उस कंपनी के साथ मिलकर गलत काम करना चाहते थे, मगर जॉन के फादर उसको मना करते हैं तो वो आग लगाकर जोंग के फादर को मार देते हैं। अब जॉन सभी हकीकत जान चुका था कि इस कंपनी का मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि अंकल जोंग ही हैं। इतने में उनकी असिस्टेंट भी वहाँ पर आ जाती है और वो जॉन को बताती है कि कंपनी का मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि यही है, क्योंकि इन्होंने इस कंपनी के ओनर को भी मार दिया है। वो जोंग को मारने ही वाली होती है कि जोंग आगे से उसको पकड़ लेते हैं, क्योंकि उन्होंने वो मेडिसिन खुद पहले ही खा ली थी और कुछ ही देर में वो भी वेयरवुल्फ में बदल जाते हैं और अब जॉन भी वेयरवुल्फ में बदल गया था। उनके दरमियान बहुत ज़बरदस्त मुकाबला होता है और वो दोनों लड़ते लड़ते बाहर आ गए थे। अब हम देखते हैं कि जॉन की फ्रेंड, उसका भाई और वो लड़का भी बाहर आ जाते हैं। वो जोंग के गले में एक रस्सी डाल देते हैं, मगर इस रस्सी का जोंग पर कोई असर नहीं होता, बल्कि वो जॉन की फ्रेंड को ही ज़ख्मी करने लग जाता है। मगर अब जॉन और उसकी फ्रेंड मिलकर जोंग को मारने में कामयाब हो जाते हैं। जोंग को मारने के बाद अब हम देखते हैं कि जॉन अपने घर पर बैठा हुआ है और वो न्यूज़ सुन रहा है कि जितने भी लोग रिप्लेस हुए थे वो सब मिल चुके हैं, लेकिन सिर्फ उनकी गर्दन पर एक निशान है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।